नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपको आलूओं को बिना बॉईल किए या बिना सुखाए हुए एकदम कुरकुरित और स्वादिष्ट ऐसे चिप्स बना के दिखाने वाली हूँ। तो अगर आप इस ट्रिक से ये चिप्स बनाओगे तो आपको आलूओं को ना बॉईल करने की ज़रूरत है ना सुखाने की, और आप इन्हें झटपट बना सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो ये झटपट स्वादिष्ट चिप्स बनाने के लिए मैंने यहाँ तीन आलू लिए हैं। तो सबसे पहले अभी हमें इन आलूओं को अच्छी तरह से धो लेना है। तो यहाँ मैंने आलूओं को अच्छी तरह से धो लिया है। फिर हमें इसमें से सारा पानी निकाल देना है और फिर से हमें इसमें दूसरा पानी डालना है। फिर हमें इन आलूओं के सारे छिलके निकालने हैं। तो आप बिना छिलके निकाले भी ये आलू के चिप्स बना सकते हो, वो भी बहुत ही स्वादिष्ट और झटपट बनते हैं। तो यहाँ मैंने सारे आलूओं के छिलके निकाल लिए हैं। तो फिर से हमें इन आलूओं को अच्छी तरह से धो लेना है और इसमें से हमें फिर से पानी निकाल के दूसरा पानी डालना है। फिर मैंने यहाँ चिप्स बनाने के लिए साँचा लिया है। तो अभी हमें इसके चिप्स बनाने हैं। तो ये देखिए, हमें इस तरह से इसके चिप्स बनाने हैं। ज़्यादा जाड़े भी नहीं बनाने हैं और ज़्यादा पतले भी नहीं बनाने हैं। तो यहाँ मैंने सारे चिप्स बना लिए हैं। तो फिर से हमें इन सारे चिप्स को अच्छी तरह से धो लेना है। तो इसमें से जो स्टार्च होता है वो सारा हमें निकाल देना है और इस पानी को हमें फिर से चेंज कर देना है। फिर यहाँ मैंने एक कॉटन का कपड़ा लिया है। तो अभी हमें इस कॉटन के कपड़े से इन सारे चिप्स को अच्छी तरह से पोंछ लेना है। तो हमें इन चिप्स में बिल्कुल भी पानी नहीं रहने देना है, तभी ये अच्छी तरह से फ्राई होंगे और कुरकुरित बनेंगे। तो हमें इन्हें अच्छी तरह से पोंछ लेना है। तो यहाँ मैंने सारे आलूओं के चिप्स को अच्छी तरह से पोंछ लिया है। फिर उसके बाद अभी हमें इन्हें फ्राई करना है। तो इन चिप्स को फ्राई करने के लिए मैंने गैस पे तेल रख दिया है। तो तेल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। तो अभी यहाँ ये तेल गर्म हो चुका है। फिर हमें गैस को एकदम बारीक रखना है। वो सारे ये चिप्स डाल देने हैं। तो हमें इन सारे चिप्स को गैस को एकदम बारीक रख के फ्राई करना है, तभी ये अंदर तक अच्छी तरह से फ्राई होंगे और कुरकुरित बनेंगे। अगर गैस बड़ा रखेंगे तो वो जल जाएंगे और ज़्यादा अच्छी तरह से कुरकुरित भी नहीं बनेंगे। तो इसीलिए हमें इन्हें गैस को एकदम बारीक रख के फ्राई करना है। तो जब तक इसमें बबल्स आते हैं तब तक हमें इन्हें अच्छी तरह से फ्राई करना है।
तो जब इन चिप्स में से पूरी तरह से बबल आना बंद हो जाएंगे तो तभी हमें समझ लेना है कि चिप्स पूरी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो ये देखिए, इन चिप्स में से पूरी तरह से बबल्स आना बंद हो चुके हैं। तो अभी ये अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो अभी ये चिप्स फ्राई होने के बाद अभी हमें इन चिप्स को एक प्लेट में निकाल लेना है। फिर आखिर में अभी हमें इन चिप्स को एक प्लेट में निकालने के बाद इनके ऊपर स्वाद अनुसार नमक डालना है। तो अगर आप इन चिप्स को तीखा बनाना चाहते हो तो आप इसके ऊपर लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो, मगर अभी मैं इन चिप्स को सॉल्टेड बना रही हूँ। तो आप इसी तरह ही बहुत ही आसान तरीके से आलूओं को बिना उबाले और बिना सुखाए हुए झटपट बहुत ही स्वादिष्ट और कुरकुरित चिप्स बना सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही। तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में और एक नई रेसिपी के साथ। तो thanks friends watching my video.